फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel pharma MCQ में। देखिए आज का ये जो वीडियो है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं क्या लेके आई हूँ, इसमें जो है ये Gpat के लिए मॉक टेस्ट है। ठीक है, आप में से बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो Gpat की प्रिपरेशंस कर रहे हैं चैनल से, ठीक है, तो उनके बहुत से कमेंट्स आ रहे थे। ठीक है, तो इसके इसके लिए जो है Gpat के लिए मॉक टेस्ट मैं आपके लिए लेके आई हूँ। इसमें जो है वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो है वो मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं ये। ओके, और इसमें जो है आप मैं इसमें जो है हम क्वेश्चन और उसका सीधा आंसर देखेंगे, क्वेश्चंस को एक्सप्लेन नहीं करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चंस हैं कहीं ना कहीं वीडियोस में मैंने बहुत जगह पे एक्सप्लेन किए हुए हैं। ओके, और देखिए ये जो है Gpat के साथ साथ आपके जो भी और भी फार्मा एग्ज़ाम है, फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, जैसे असम में ड्रग इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम है, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं ये। ठीक है, और भी आपके फार्मासिस्ट के एग्जाम है, गुजरात का फार्मासिस्ट का एग्जाम है, तो सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो अगर किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका क्वेश्चन है, levodopa is usually given with carbidopa for the treatment of Parkinson's disease because. देखिए ऑप्शन है, it crosses the blood brain barrier, it inhibits monoamine oxidase A मतलब MAO A, it inhibit monoamine oxidase B, MAO B inhibitor मतलब it inhibits dopa decarboxylase in peripheral tissue. Answer करिए इसका। ठीक है, तो अभी आप लोग वीडियो को पॉज करके फिर अपना आंसर सोच सकते हैं। ओके, मैं इसमें इतना वेट नहीं करूँगी क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ऐसे हम रुकेंगे तो। ओके, तो आप वीडियो को पॉज करना, अपना आंसर टिक, अपना आंसर लगा लेना। ठीक है, लीवोडोपा को इस कार्बिडोपा के साथ देते हैं पार्किंसन डिजीज़ में, बिल्कुल सही बात है। क्यों देते हैं? क्योंकि ये लीवोडोपा जो पेरिफेरल डिकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा इसका। ओके, देखिए ये सिंपल अगर आपको क्लासिफिकेशन याद था तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल सही था, इसीलिए जो क्लासिफिकेशन है फार्माकोलॉजी का वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आप लोगों के लिए। क्लासिफिकेशन का मैंने वीडियो बनाया भी हुआ है, सारा का सारा क्लासिफिकेशन आपको एक ही वीडियो में मिल जाता है, वो क्लासिफिकेशन आप ज़रूर से देख के जाइएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है आपका वेटिंग एजेंट्स है dash H L B value, H L B value पूछी है वेटिंग एजेंट्स की। ऑप्शन है one two three, three two six, seven two nine या एट टू एटीन। ठीक है, तो वेटिंग एजेंट्स की एच एल बी वैल्यू बताइए कितनी होती है। देखिए आंसर देखते हैं हम, इसका आंसर है इसका ऑप्शन सी दिया हुआ है, सेवन टू नाइन होती है। ओके, क्वेश्चन देखिए आपका नेक्स्ट है, which one of the following is not a rapid acting insulin. इनमें से कौन सा है जो रैपिड एक्टिंग इंसुलिन नहीं है? देखिए insulin lispro, insulin aspart, insulin glulisine या इंसुलिन ग्लार्गिन। आंसर करिए इसका।
रैपिड एक्टिंग में कौन सा नहीं आता? देखिए आंसर क्या दिया हुआ है, आंसर दिया हुआ है ऑप्शन डी दिया हुआ है, इंसुलिन ग्लार्गिन नहीं आता। देखिए रैपिड एक्टिंग में लिस्प्रो एस्पार्ट ग्लूलिसाइन आता है बट ग्लार्गिन नहीं आता, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका which of the following surfactant also possess antibacterial activity. ठीक है, इनमें से कौन से सर्फेक्टेंट है जो जिनकी क्या होती है, एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी होती है। ऑप्शंस देख लीजिए, glyceryl monostearate, quaternary ammonium compounds, sodium oleate या sodium lauryl sulphate S L S. Answer करिए कौन से सर्फेक्टेंट है जिनमें क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी जो होती है वो आपके होते हैं option B quaternary ammonium compounds होते हैं, ऑप्शन बी दिया हुआ है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, according to I P B P very fine powder is one of which. ठीक है, पाउडर की ग्रेड के ऊपर क्वेश्चन है। ठीक है, तो वेरी फाइन पाउडर्स के लिए आप आपसे ग्रेड पूछा है कितना होगा। ऑप्शंस देख लीजिए, all particle pass through 120 number sieve, 90% particle pass through 350 number sieve, all particles pass through 350 number sieve या 90% particle are of size less than 10 micrometer. Okay, अब बताइए इसका आंसर क्या होगा। वेरी फाइन पाउडर्स के लिए मैंने आपको क्या बता रखा है, पाउडर्स की ग्रेड का भी वीडियो अपलोड किया था। वेरी फाइन पाउडर्स का जल्दी से फटाफट से याद कीजिए, ऑप्शन ए हो जाएगा all particle pass through 120 number sieve. Question देखिए नेक्स्ट है, which one of the following is the only life saving measure in case of anaphylactic shock. Okay, anaphylactic shock जो है उसके लिए कौन सी ड्रग है? देखिए ऑप्शन है intravenous hydrocortisone, intravenous adrenaline, intravenous chlorpheniramine maleate या इंट्रावीनस ग्लूकोज सलाइन। आंसर करिए इसका, एनाफाइलैक्टिक शॉक के लिए क्या पढ़ते हैं आप? ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, इंट्रावीनस एड्रीनेलिन हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन है next, which one of the following is not a low molecular weight heparin. Low molecular weight heparin में से कौन सा नहीं है? देखिए इनोक्सापेरिन, लैप्यूरिडिन, रेविपेरिन, परनापेरिन। आंसर करिए इसका, ऑप्शन बी लैप्यूरिडिन हो जाएगा। क्वेश्चन है next, which one of the following is phase second drug metabolizing reaction, oxidation, acetylation, hydrolysis, reduction. Answer करिए इसका, answer is option B acetylation जो है ये आपका phase second drug metabolizing reaction में आता है। ओके, क्वेश्चन बाकी के जो दिए हुए हैं वो फेज फर्स्ट के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। Next, Maillard reaction in tablet formulation occur due to which of the following reasons. जो मेलियार्ड रिएक्शन होता है उसके, उसके ऊपर क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, lactose reacts with amino group of drug in absence of metal stearates, Lactose reacts with amino group of drug in presence of metal stearate. MCC microcrystalline cellulose react with basic group of drug protein या cross carmellose react with acidic group of drug. Answer क्या हो जाएगा? मेलार्ड रिएक्शन किसके लिए आपने पढ़ रखा है? लैक्टोज के लिए पढ़ रखा है। दो ऑप्शन को तो आप काट ही देंगे, है ना। लैक्टोज के बारे में पढ़ रखा है तो इसमें अमीनो ग्रुप के साथ रिएक्ट करता है, बिल्कुल सही बात है। In the presence of metal stearate, option B आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, type B gelatin is having isoelectric point in the region. Option है two to three, four to five, six to seven या eight to nine. Okay, type B gelatin का आपसे आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पूछा है, ऑप्शन बी हो जाएगा फोर टू फाइव। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है, dose dumping is a problem in the formulation of compressed tablets, suppositories, soft gelatin capsules, control release drug products. ठीक है, डोज डंपिंग होती है, ये कौन सी फॉर्मुलेशंस की प्रॉब्लम है? ये ऑप्शन डी हो जाएगा controlled release drug products. Next है, test animal used for pyrogen testing is rat, mice, rabbit या गिनी पिग। पायरोजन टेस्टिंग के लिए कौन सा टेस्ट एनिमल यूज करेंगे? ऑप्शन सी हो जाएगा आपका रैबिट। नेक्स्ट है, applicability of Noyes Whitney equation is to describe the first order kinetics, zero order kinetics, mixed order kinetics या डिसोल्यूशन रेट। तो नॉइज विटनी इक्वेशंस है जो किसके लिए पढ़ते हैं आप लोग? ऑप्शन डी हो जाएगा डिसोल्यूशन रेट। ये क्वेश्चन तो हर बार रिपीट होता है। नेक्स्ट है, which one of the following drug is an aromatase inhibitor. कौन सा है इनमें से एरोमेटेज इनहिबिटर जो है? रेलोक्सिफिन, लिट्रोजोल, क्लोमिफिन या माइफप्रिस्टोन। एरोमेटेज इनहिबिटर में आपकी ड्रग आती है ऑप्शन बी लिट्रोजोल और एनास्ट्रोजोल आता है। नेक्स्ट है, thermoregulatory centre in the brain is located in. जो थर्मोरेगुलेटरी सेंटर होता है ब्रेन में वो कहाँ लोकेटेड है? सेरिबैलम में, मेडुला ओब्लिंगेटा, हाइपोथैलेमस या सेरिब्रम। आंसर करिए इसका, ऑप्शन सी हो जाएगा हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट है, pyrazinamide is use for the treatment of which one of the following disease. Pyrazinamide को कौन सी डिजीज के लिए यूज करेंगे? देखिए एड्स, मलेरिया, डायबिटीज या tuberculosis. Answer is option D tuberculosis. Question है next, clavulanic acid is. Option है inactivate bacterial beta lactamase, potent inhibitor of peptidoglycan synthesis, specific for gram negative bacteria या inhibitor of fifty S ribosomal subunit. Answer कीजिए, क्लेवुलैनिक एसिड किस में पढ़ते हैं आप? बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्या करेगा? इनएक्टिवेट करेगा बैक्टीरियल बीटा लैक्टामेज को। ओके, क्योंकि क्या है बैक्टीरिया, ये क्या है बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर होता है। इसमें तीन ड्रग आते हैं, clavulanic acid, sulbactam, tazobactam. Next है drug which is not an example of organised drug. Organised drug में कौन सा नहीं आता? काफ़ी, ये भी काफ़ी बार रिपीट होता है। ऑर्गेनाइज्ड ड्रग का जो ऑर्गेनाइज्ड ड्रग में नहीं आता, देखिए डिजिटैलिस, सिनकोना, एलो या क्लोव। तो जो ऑर्गेनाइज्ड में नहीं आता वो आपका एलो हो जाएगा, ऑप्शन सी। बाकी के एग्जाम्पल है वो ऑर्गेनाइज्ड ड्रग के दे रखे हैं। ओके, ऑप्शन जो है आपका सी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है which one of the cardiac aglycone contains an aldehyde group in structure. इनमें से कौन सा कार्डिक ए ग्लाइकोन है जिसके स्ट्रक्चर में aldehyde group C H group present है? सिलैरिन ए, डिजिटॉक्सीजेनिन, डिजॉक्सीजेनिन, स्ट्रोफेंथिडीन। देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा, स्ट्रोफेंथिडीन की करेक्टरिस्टिक होती है ये कि इसके अंदर सी एच ओ ग्रुप प्रेजेंट है, एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है which one of the following drug use in the treatment of diabetes does not contain heterocyclic nucleus? Glyburide, glimepiride, repaglinide या ग्लिपिजाइड। देखिए डायबिटीज़ के लिए जो ड्रग यूज़ करते हैं उनमें से कौन सी ड्रग है जिसके अंदर क्या है, हेटेरोसाइक्लिक न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं है? ऑप्शन ए हो जाएगा ग्लाइब्यूराइड, जिसको ग्लिबनक्लेमाइड भी बोलते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट। नेक्स्ट है an amino acid which give a yellow precipitate in the xanthoproteic reaction. कौन सा अमीनो एसिड है जो ज़ैंथोप्रोटिक रिएक्शन जो है उसमें येलो पीपीटी देगा? देखिए ग्लाइसिन, एलिलिन, टायरोसिन और ल्यूसिन। आंसर सोचिए, जल्दी से सोचिए आंसर इसका। देखिए ज़ैंथोप्रोटिक रिएक्शन आप लोग एरोमेटिक अमीनो एसिड के लिए पढ़ते हैं, इसमें से कौन सा एरोमेटिक अमीनो एसिड दिया है? ऑप्शन सी दिया है, टायरोसिन दिया है, ऑप्शन सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है commonly use detector in UV spectrophotometer is thermocouple, photomultiplier, bolometer या none of the above. Commonly use detector जो है यूवी स्पेक्ट्रोफोटोमीटर में वो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी फोटो मल्टीप्लायर हो जाएगा। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है which one of the following comes under type one glass use for container. Type one glass में कौन सा आएगा? Soda lime treated glass, borosilicate glass, soda glass या soda lime treated and borosilicate glass. देखिए टाइप वन ग्लास में आप कौन से पढ़ते हैं? आप पढ़ते हैं highly resistant borosilicate glass, option B आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है when menthol and camphor are mix together they will form positive mixture, eutectic mixture, solid mixture या कोलॉइडल सोल्यूशन। मेंथोल और कैम्फर को मिक्स करेंगे तो क्या बनता है? यूटेक्टिक मिक्सचर बनता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है loading dose of a drug is usually based on the, ठीक है लोडिंग डोज है वो किस पे बेस्ड होता है? ऑप्शन है total body clearance of the drug, percentage of drug bound to plasma protein, fraction of drug excreted unchanged in the urine या apparent volume of distribution and desired drug concentration in plasma. Answer क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन जो है आपका डी हो जाएगा, apparent volume of distribution and desired drug concentration in the plasma. Next paddle over disc is an USP. ये यूएसपी के जो डिसोल्यूशन अपरेटस है उसके ऊपर क्वेश्चन है। पैडल ओवर डिस्क है ये कौन सा टाइप का अपरेटस है? देखिए अपरेटस वन, टू, थ्री या फाइव। आंसर जल्दी से सोचिए इसका। जो पैडल ओवर डिस्क जो है आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, अपरेटस फाइव को बोलते हैं। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है most commonly used mulling agent in IR is. IR में जो most commonly use mulling agent है वो कौन सा है? देखिए C S C L three, Nujol, hexachlorobutadiene या क्लोरोफ्लोरो कार्बन ऑयल। ये आपका न्यूजोल होता है, ऑप्शन बी हो जाएगा न्यूजोल, जो क्या होता है एक मिनरल ऑयल होता है। Next, quickest way of revealing capping and lamination problem in tablet is friability test, hardness test, weight variation test, disintegration.
देखिए इसके लिए होता है आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, फ्राइबिलिटी टेस्ट होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है solvent not use in IR spectroscopy. IR spectroscopy में कौन सा सॉल्वेंट यूज नहीं होता? Chloroform, carbon tetrachloride, carbon disulphide या वाटर। आंसर करिए इसका, वाटर यूज नहीं करते, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका component responsible for red colour in capsicum. देखिए कैप्सेसिन, कैप्सेंथिन, प्रोटीन और एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक है, रेड कलर के लिए आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, कैप्सेंथिन होता है। नेक्स्ट है आपका which one of the following is not an indole alkaloid. इनमें से कौन सा है जो इंडोल अल्कलॉइड नहीं है? नोट को ध्यान से देखना है, कई बार ना हम एक्सेप्ट नोट इनको ध्यान ही नहीं देते, इनके ऊपर क्वेश्चन को हमेशा आपको ध्यान से पढ़ना चाहिए। ओके, इंडोल अल्कलॉइड में कौन सा नहीं आता? एर्गट, रिजर्पिन, विनका या हायोसाइमिन। तो इसमें से इंडोल में आपका ऑप्शन डी हायोसाइमिन नहीं आएगा, बाकी तीनों इंडोल अल्कलॉइड्स के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है measurement of inulin renal clearance is a measure of effective renal blood flow, renal drug excretion rate, active renal excretion या glomerular filtration rate G F R. Answer हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, जो, अ, measurement of inulin renal clearance is a measurement of G F R, glomerular filtration rate. Question आपका नेक्स्ट है which of the following constituent is responsible for colour of shellac. Shellac जो है इसके कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा होता है? देखिए लैकाइक एसिड, शिलोइक, एल्यूरेटिक एसिड या all. Answer is option A laccic acid होता है। नेक्स्ट है one M G of lycopodium spore used in quantitative microscopy contain an average of. Lycopodium spore method से क्वेश्चन है, इसके सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है लाइकोपोडियम स्पोर मेथड के। ऑप्शंस में दिया है ninety four thousand, ninety two thousand, ninety thousand, ninety one thousand. Answer is option A ninety four thousand हो जाएगा। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है wavelength source in N M R spectrometer is. N M R जो पढ़ते हैं आप उसमें वेवलेंथ सोर्स आपसे पूछा है, goniometer, radio frequency oscillator, high voltage generator या klystron oscillator. Answer is option B radio frequency oscillator. Question next है हमारा inert gas use in the ionization stage of mass spectrometry. ठीक है, ऑप्शन है हीलियम, आर, आर्गन, जीनोन या मीथेन। आंसर करिए इसका ऑप्शन डी हो जाएगा आपका, मीथेन यूज करते हैं। इनर्ट गैस जो आयनाइजेशन स्टेज में यूज करते हैं मास स्पेक्ट्रोमेट्री की, वो आपकी होती है मीथेन। नेक्स्ट है anomocytic stomata, trichomes with collapsed cells and absence of calcium oxalate crystals are some of the microscopic features of which plant. Anomocytic stomata आ गया, अभी स्टोमेटा का भी वीडियो बनाया है। डिजिटालिस, हायोसाइमस, मेंथा या सेना। एनोमोसिटिक स्टोमेटा हमने किस में देखे हैं? ऑप्शन ए डिजिटालिस में देखे हैं, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है, quinoline alkaloids are biosynthesized via which of one of the following pathway. Quinoline alkaloids के लिए कौन सा पाथवे है? Shikimic acid tyrosine, shikimic acid tryptophan, shikimic acid cathinone या फिनाइल एलेनिन। तो ये जो होते हैं क्विनोलिन अल्कलॉइड्स होते हैं, ये ट्रिप्टोफन अमीनो एसिड से सिंथेसाइज्ड होते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा आपका शिकमिक एसिड ट्रिप्टोफन। नेक्स्ट है आपका artificial invert sugar in honey can be detected on the basis of the presence of which one of the following? Contour method, furfural, trace of succinic acid या एंजाइम। ठीक है, ये होता है option B artificial invert sugar जो होता है हनी में एक अडल्ट्रेंट होता है, इसको डिटेक्ट करते हैं। ठीक है, तो इसमें किसकी प्रेजेंस के बेसिस पे करते हैं ये फरफ्यूरल, और इसके लिए टेस्ट होता है वो फायस टेस्ट होता है। ये इस टेस्ट का नाम क्या है? फायस टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in shikimic acid pathway chorismate mutase जो होता है ये कन्वर्ट करता है कोरिस्मिक एसिड को, किस में कन्वर्ट करता है? देखिए कैरोटिनोइड, फाइटोल, परफिनेट या परफिनिक एसिड या गुटा। देखिए कोरिस्मिक एसिड जो होता है वो कन्वर्ट होता है परफेनिक एसिड में, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। ओके, एंजाइम कोरिस्मेट म्यूटेज होता है। नेक्स्ट है आपका one of the following is not use in the surface sterilization process in plant cell culture, identify it. Gamma radiation, sodium hypochlorite, hydrogen peroxide या बेंजलकोनियम क्लोराइड। देखिए नोट पूछा आपसे, सरफेस जो स्टरलाइजेशन प्रोसेस होती है प्लांट सेल कल्चर में, इसमें जो है इसमें ऑप्शन है गामा रेडिएशन यूज नहीं करते। ओके, बाकी तीनों यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following is adulterant of senna. Senna का अडल्ट्रेंट कौन सा है? Cassia acutifolia, Cassia obovata, Cassia angustifolia, Cassia marilandica. देखिए अडल्ट्रेंट जो होता है वो ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, केशिया ओबोवाटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है only immunoglobulin that cross the transplacental barrier and provide maternal protection is I G M, I G G, I G D, I G A. ये होती है आपकी ऑप्शन बी आई जी जी होती है। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है substance use for calibration of absorption absorbance scale of UV visible spectrophotometer is. देखिए holmium oxide, potassium chromate, potassium dichromate है, पोटाशियम क्लोराइड। ठीक है, तो ये सब्सटेंस जो है एब्जॉर्बेंस स्केल जो है यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का, उसके कैलिब्रेशन के लिए यूज होता है। Answer is option C potassium dichromate होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है enteric coated of tablets can be made by using which one of the following compound. Enteric coating के लिए कौन सा कंपाउंड यूज करना है? पोविडोन दिया है, हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज है, सेलुलोज एस्टेट थैलेट है या कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज। आंसर करिए इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, सेलुलोज एस्टेट थैलेट होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है what are the chemicals involve in Liebermann Burchard test. Liebermann Burchard test में कौन कौन से केमिकल्स इन्वॉल्व है? Acetic acid and concentrated H two S O four, acetic anhydride and concentrated H two S O four, acetic anhydride and concentrated H C L या acetic acid and concentrated H C L.
लीबरमैन बर्कार्ट टेस्ट जो स्टीरॉइड्स के लिए होता है और इसमें जो केमिकल्स हैं option B acetic anhydride and concentrated H two S O four मतलब सल्फ्यूरिक एसिड। नेक्स्ट है who is the chairman of D TAB drug technical advisory board के चेयरमैन कौन है? President of the pharmacy council of India, director general of the health service, drug controller general of India या director of central drug laboratory. Answer is option B director general of health service. Question आपका नेक्स्ट है the drug and cosmetic rule 1945 list of disease और ailments which a drug may not purport to prevent or cure और make claim to prevent or cure is mentioned in. तो कौन शेड्यूल की बात हो रही है? Schedule J, schedule P, schedule Y या शेड्यूल एम? आंसर करिए, ऑप्शन ए हो जाएगा, शेड्यूल जे होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है which one of the following person is not an ex officio member of drug technical advisory board. D TAB के एक्स ऑफिशियो मेंबर में कौन सा नहीं आता? देखिए drug controller general of India दिया है, director central drug research institute दिया है, director Indian council for medical research ICMR के डायरेक्टर या president PCI, president pharmacy council of India. तो नोट पूछा आपसे, ऑप्शन सी हो जाएगा director Indian council for medical research. Next है licence for manufacture of cosmetics is issued in form number 31, form number 32, form number 31 A, form number 32 A. ठीक है, कॉस्मेटिक्स के लिए जो मैन्युफैक्चर के लिए लाइसेंस होता है वो इशू होता है किसमें? Option B form number 32। Question आपका नेक्स्ट है bacillus cereus is used in assay of which antibiotic. Bacillus cereus जो होता है कौन सी कौन सी एंटीबायोटिक के एसे में यूज करेंगे? कैनामाइसिन बी, रिफामा रिफाम्पिसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन या टेट्रासाइक्लिन, ये यूज करेंगे। ऑप्शन डी हो जाएगा टेट्रासाइक्लिन के लिए। नेक्स्ट है which of the following is C Y P four fifty enzyme inhibitor. C Y P four fifty enzyme inhibitor कौन सा है? ग्रेप जूस, रिफाम्पिसिन, बार्बिट्यूरेट या कार्बामाजिपिन। आंसर करिए इसका क्या होगा? ग्रेप जूस जो है एंजाइम इनहिबिटर है, बाकी के जो है एंजाइम इंड्यूसर के एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है which of the following formulations under A S U Ayurveda Siddha and Unani system are offered in finite period of shelf life in drug and cosmetic act. Okay, infinite period of shelf life जो होता है ये होता है, देखिए ऑप्शन है आसावास, अरिस्तास, चूर्णा, गुटिका या क्वथा। आंसर सोचिए आप लोग इसका, ऑप्शन ए हो जाएगा आसावास एंड अरिस्तास होते हैं। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है in human end product of purine catabolism is. जो प्यूरिन का कैटाबॉलिज्म है उसका एंड प्रोडक्ट, एंड प्रोडक्ट बताइए। देखिए ऑप्शंस में यूरिक एसिड है, यूरिया है, प्यूरिन ऑक्साइड है, ज़ैंथीन है। आंसर क्या होगा इसका? Answer is option A uric acid. Question है आपका next, arrange the following fatty acid in decreasing order of their unsaturation. Highest से लोवेस्ट की ओर आपको अरेंज करना है, ठीक है। आपको ये फैटी एसिड्स दिए हैं, इनका जो अनसैचुरेशन है उसमें आपको अरेंज करना है। देखिए स्टीयरिक एसिड दिया, oleic acid, linolenic acid, linoleic acid. मैंने आपको बताया था अनसैचुरेशन मतलब कि डबल बॉन्ड, कितने डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। देखिए इनमें से मैं एक तो अराकिडोनिक एसिड होता सबसे ज़्यादा तो उसमें होते हैं, फोर होते हैं। उसके बाद आप लिनोलिनिक एसिड पढ़ते हैं ना, ये ऑप्शन ऑप्शन देख लीजिए, अपना आंसर आप लोग सोच लीजिए, ठीक है। तो देखिए सबसे ज़्यादा तो लिनोलिनिक में है, तो आर सबसे पहले आएगा क्योंकि हाईएस्ट से लोएस्ट क्योर करना है, सबसे पहले हमने आर को लगाना है। आर देख लीजिए सबसे पहले एक ही ऑप्शन में मिला है आपको, ऑप्शन सी में मिला है, तो सबसे पहले होएगा लिनोलिनिक एसिड, उसके बाद आपका लिनोलिक एसिड होएगा, उसके बाद आपका हो जाएगा कौन सा, ओलिक एसिड, लास्ट में आपका पी होगा stearic acid. Okay, option C आपने बिल्कुल राइट किया होगा मेरे हिसाब से। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है phase zero studies mean, clinical trials के ऊपर क्वेश्चन है। फेज जीरो में क्या है, ऑप्शन देखिए, first in human microdosing studies, part of phase one studies of clinical trials, in vitro studies या studies carried out on small number of animals. Answer is option A, first in human microdosing studies. Question next है amitriptyline synthesised from the starting material. Amitriptyline जो है ये कौन से मटेरियल, स्टार्टिंग मटेरियल क्या है इसका जो सिंथेसिस होती है उसमें स्टार्टिंग मटेरियल जो पूछा है आपसे, देखिए थैलिक एनहाइड्राइड, टरथैलिक एसिड, ये है थैलेमिक एसिड है, थैली थैलीमाइड। आंसर करिए इसका, ऑप्शन ए हो जाएगा थैलिक एनहाइड्राइड होता है। ओके, नेक्स्ट है Stevenson Johnson syndrome is the most common adverse effect associated with one of the following category of drug, sulphonamides, macrolides, penicillins, tetracyclines. Stevenson Johnson syndrome है कौन से ड्रग का साइड इफेक्ट पढ़ते हैं आप लोग, ऑप्शन ए हो जाएगा सल्फोनामाइड्स हो जाएगा। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है which of the following species is being inactivated by the enzyme dipeptidyl peptidase four. ठीक है, जो डाइपेप्टिडाइल पेप्टाइडेज फोर है वो इनमें से किसको इनहिबिट करता है, देखिए ऑक्सीटोसिन, वैसोप्रेसिन, इंक्रेटिन या ग्लूकागोन। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इंक्रेटिन को इनहिबिट करता है। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है what is chemotaxis. Chemotaxis क्या होता है, देखिए toxicity of chemicals, taxonomy of chemicals, inhibition of inflammation या movement of leucocytes in the inflammation. ठीक है, कीमोटैक्सिस क्या होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा movement of leucocytes in inflammation. Next है which of the following use in the management of rheumatoid arthritis is not a biological response modifier. ठीक है, जो रूमेटॉइड अर्थराइटिस है उसके ट्रीटमेंट में जो ड्रग देते हैं उसमें से कौन सा है जो बी एम आर, जो बी आर एम है बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर्स में नहीं आता। देखिए एनाकिनरा दिया है ऑप्शंस में, लेफ्लुनोमाइड, इटानरसेप्ट, इन्फ्लिक्सीमैब। आंसर करिए इसका, ऑप्शन बी है लेफ्लुनोमाइड। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है which of the following act as non ionic emulsifying agent. इनमें से नॉन आयोनिक इमल्सिफाइंग एजेंट कौन सा है, देखिए triethanolamine oleate, polyoxyethylene sorbitan monooleate, N acetyl N ethyl morpholinium ethosulphate या डायोक्टाइल सल्फोसक्सिनेट। आपसे नॉन आयोनिक इमल्सिफाइंग एजेंट पूछा है, ऑप्शन बी हो जाएगा polyoxyethylene sorbitan monooleate. Okay, next है which wavelength of the UV light provide maximum germicidal action. Options है two fifty three point seven M M, two seventy five point five M M N M, two eighty three point five N M या टू फोर्टी एन एम। ठीक है, जो यूवी लाइट है इसके लिए बतानी है कौन सी वेवलेंथ है जो मैक्सिमम जर्मिसाइडल एक्शन प्रोड्यूस करती है। ऑप्शन ए हो जाएगा two fifty three point seven N M. Okay, next है which one of the following drug has positive inotropic and negative chronotropic action. कौन सी ड्रग है जिसका क्या है पॉजिटिव तो आइनोट्रोपिक है और नेगेटिव क्रोनोट्रोपिक एक्शन है, बताइए आंसर। डोपामिन, एपिनेफ्रिन, डिजॉक्सिन या आइसोप्रेनालिन। आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा डिजॉक्सिन। ओके, नेक्स्ट है आपका which one of the following is the most likely positive sign of pregnancy when detected in urine. देखिए oestrogen, progesterone, human chorionic gonadotropin या कोर्टिकोट्रोपिन हार्मोन। आंसर होता है ऑप्शन सी, एच सी जी होती है ना, इसकी प्रेजेंस को डिटेक्ट करते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। नेक्स्ट है आपका blood level monitoring of H B A I C, ठीक है, is important in which of the given disease states. देखिए hypercholesterolaemia, diabetes mellitus, myocardial infarction या कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, जो डायबिटीज मलीटियस है ना, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, डायबिटीज मलीटियस के केस में मॉनिटर करते हैं इसको, ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, diabetes mellitus, option B right करना है इसका। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है Fajans method of titrimetric analysis involve detection of the end point on the basis of which one of the following. देखिए colour change, appearance of a PPT, precipitate, neutralisation reaction या एड्सॉर्प्शन फिनोमिना। फजान्स मेथड में क्या होता है, जो एंड पॉइंट डिटेक्ट करते हैं वो किसके बेसिस पे होता है, उसमें होता है, आंसर सोच लिया होगा आप लोगों ने, क्या होता है? ऑप्शन डी एड्सॉर्प्शन फिनोमिना होता है। नेक्स्ट है what is the primary mechanism of action of local anaesthetics. Local anaesthetics का प्राइमरी मैकेनिज्म बताइए क्या है। देखिए activation of ligand gated potassium channels, blockage of voltage gated sodium channels, stimulation of voltage gated N type calcium channels या blockage of GABA gated chloride channels. Answer हो जाएगा आपका option B, blockage of voltage gated sodium channels. Next है what is Primojel. Primojel क्या होता है? Substituted HPMC for direct compression, modified microcrystalline cellulose for direct compression, hydrogelling polymer for gel formation या modified starch for disintegration. Primojel जो है ऑप्शन डी हो जाएगा, मॉडिफाइड स्टार्च होता है जिसको डिसइंटीग्रेशन के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट है indicator use in Mohr's method of estimation precipitation titration is. Mohr's method of titration जो है उसमें इंडिकेटर कौन सा यूज करते हैं? Methylene blue, phenolphthalein, potassium chromate या पोटाशियम आयोडाइड। तो इसके लिए option C potassium chromate use करते हैं। नेक्स्ट है pirenzepine produces its action by blocking which type of receptor. Pirenzepine है कौन से रिसेप्टर्स को ब्लॉक करेगा?
N M, N N, M one या एम टू। देखिए पायरेंजिपिन जो होता है specific M one receptor antagonist पढ़ते हैं आप लोग, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है capacity of a drug to cause fetal abnormality is known as carcinogenicity, teratogenicity, mutagenicity या फोटोसेंसिटिविटी। ठीक है, capacity of a drug to cause fetal abnormality इसको बोलते हैं टेराटोजेनेसिटी, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है half life of digoxin. Digoxin का हाफ लाइफ आपसे पूछा है thirty minutes, forty hours, four hours या सेवन डेज, ऑप्शन बी हो जाएगा फोर्टी आवर्स होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है standard reference substance that is used universally for N M R spectroscopy is trimethylsilane, tetramethyl methane, hexamethylsilane, tetramethylsilane. Answer करिए इसका, ऑप्शन डी हो जाएगा टेट्रामिथाइल सिलेन होता है। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है antihistaminic drug diphenhydramine comes under which classification? Ethylene diamine, cyclic basic chain, thiophene, amino alkyl ether. Answer is option D, amino alkyl ether derivative होता है ये डाइफिनहाइड्रामीन जो होता है। क्वेश्चन नेक्स्ट है folic acid is dash derivative, pyridine, piperidine, pteridine, thiazole. Folic acid के अंदर कौन सी रिंग प्रेजेंट है? टेरिडीन रिंग होती है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है main function of central drug laboratory जो है उसका मेन फंक्शन आप लोगों से पूछा है, to analyse drug and cosmetics, to frame education regulation, to advise the central government, to advise the state government. Answer is option A, to analyse drug and cosmetics. Next है which enzyme is involved in the conversion of glutamic acid to alpha ketoglutarate. ठीक है, ग्लूटामिक एसिड से बनता है अल्फा कीटोग्लूटरेट, कौन सा एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है? डिहाइड्रोजिनेज, एमिनो ट्रांसफरेज, डिकार्बोक्सिलेज या कार्बोक्सी ट्रांसफरेज। ये आपका होता है amino transferase, option B right हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है toxoids belongs to the class of immunological products which produce. देखिए naturally acquired active immunity, artificial stimulated active immunity, naturally acquired passive immunity या आर्टिफिशियल प्रोड्यूस पैसिव इम्यूनिटी। ठीक है, टॉक्सोइड्स जो होते हैं ये क्या प्रोवाइड करते हैं? Option B artificial stimulated active immunity. Okay, next in the evaluation of disinfectant by Rideal Walker test specific strain used is. देखिए स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस, साल्मोनेला टाइफाई, स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरियस या स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएला। ठीक है, तो इसके लिए ऑप्शन बी हो जाएगा, साल्मोनेला टाइफाई यूज करते हैं। नेक्स्ट है Schick test is use to identify diphtheria, pertussis, typhoid, jaundice. Schick test होता है ऑप्शन ए डिप्थीरिया के लिए पढ़ते हैं शिक टेस्ट और Elek test. Next, which one of the following is a competitive antagonist as benzodiazepine site of GABA receptor gated chloride channel? Okay, option है मस्सीमोल, पिक्रोटॉक्सिन, फ्लुमाजिनिल या बीटा कार्बोलिन। देखिए जो बेंजोडायजेपिन रिसेप्टर एंटागनिस्ट आपसे पूछा है ये आपका होता है ऑप्शन सी फ्लुमाजिनिल होता है। नेक्स्ट है C number eighty has opening of Point one zero zero M M, point one two five M M, point one five zero M M या point one eight zero M M. Sieve number eighty जो है इसकी ओपनिंग ऑप्शन डी हो जाएगा point one eight zero M M. Next, addition of which of the following to a large volume parenteral product is not advised? Active pharmaceutical ingredient, preservative, buffering agents या टोनिसिटी एडजस्टर्स। देखिए लार्ज वॉल्यूम पेरेंट्रल्स में है ये ऑप्शन जो है बी हो जाएगा, प्रिजर्वेटिव्स जो होते हैं ना वो हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है आपका biological active form of vitamin D in man. Vitamin D की बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म बताइए, कॉलकैल्सीफेरोल, कैल्सिफिडायोल, कैल्सीफेरोल या कैल्सीट्रायोल। विटामिन डी की बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म होती है ऑप्शन डी कैल्सीट्रायोल होती है। नेक्स्ट है होमाट्रोपिन is, option है tropine ester of amino acetic acid, tropine ester of mandelic acid, tropine methyl bromide ester of mandelic acid या tropine ester of amino formic acid. Homatropine क्या होता है? ये होता है tropine ester of mandelic acid. Question next है match compound in group one with inhibitory activity in group second. ठीक है, देखिए इधर ग्रुप वन दिया हुआ है, इधर ग्रुप सेकंड दिया हुआ है, आपको इनको मैच करना है। इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। ठीक है, देखिए लेकिन इस टाइप के सबसे ईजीएस्ट क्वेश्चन होते हैं देखी जाए तो। अगर आपको इनमें से एक, मतलब कई बार तो एक से ही निकल आता है या फिर दो पता हो ना तो आंसर निकल आता है आपका। देखिए वैनकोमाइसिन का आप किससे मैच करेंगे, देखिए इस टाइप से आपको ऑप्शन दिए हुए हैं। वैनकोमाइसिन जो होती है, ठीक है, ये देखिए ऑप्शन देखिए, तो हमने पढ़ा हुआ है वैनकोमाइसिन क्या करती है, सेल वॉल पे एक्ट करती है। मैंने आपको बता रखा है सेल वॉल पे कौन कौन सी ड्रग एक्ट करेंगी, पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन। देखिए हम ये ऑप्शंस को अभी एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ठीक है, बाकी आप देख लेना है। इसमें देखिए वैनकोमाइसिन जो है सेल वॉल पे एक्ट करेगी, ओके, तो पी का होगा फाइव। अभी देखिए ऑप्शन में पी का फाइव किस में है, देखिए दो का हम पी का फाइव ए में और डी में दिया हुआ है, तो आप दो ऑप्शन काट देंगे, ऑप्शन या तो ए होगा या डी होगा। अभी एक और देखिए जो आपको अच्छे से आता हो, रिफाम्पिन आपको पता है ये आरएनए सिंथेसिस के लिए आरएनए सिंथेसिस हो जाएगा, ऑप्शन क्यू का फोर हो जाएगा, क्यू का फोर है आपको ऑप्शन ए में ही दिया हुआ है, ऑप्शन डी भी काट देंगे आप। प्यूरोमाइसिन हो जाएगा आपका प्रोटीन सिंथेसिस हो जाएगा, और सिप्रोफ्लोक्सासिन आपको पता है जो डीएनए गायरेज को इनहिबिट करता है ये, तो ये ऑप्शन टू हो जाएगा डीएनए सिंथेसिस, ओके आपका हो जाएगा इसमें से ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अब मैच कर लेना, vancomycin, cell wall synthesis, rifampin, RNA synthesis, puromycin, protein synthesis, ciprofloxacin, DNA synthesis, okay कितना इजी क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है identify the non absorbable suture. Non absorbable suture कौन सा है इनमें से, catgut suture, chromic catgut suture, silk suture या पोली डायोक्सेनोन सूचर। ये ऑप्शन सी हो जाएगा, सिल्क सूचर्स जो होते हैं ये नॉन एब्जॉर्बेबल होते हैं। नेक्स्ट है relative lowering of vapour pressure is given by Raoult's law, Henry law, Boyle's law, Charles law. Answer is option A Raoult's law.
क्वेश्चन है next, isotope differ in number of proton, valency number, chemical activity, number of neutrons. Isotope differ करते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा number of neutrons. Question next है, in the Reimer Tiemann reaction dash react with phenol to give the orthoformylated product. जो रिमर टीमर रिएक्शन, जो रिमर टीमर आप लोग पढ़ते हैं उसमें फिन, जो फिनोल के साथ कौन सी इनमें से रिएक्ट करेंगे और क्या बनेगा, ऑर्थोफॉर्माइलेटेड प्रोडक्ट बनेगा। देखिए कार्बीन, कार्बोकटायन, कार्बनायन या फ्री रेडिकल, ये होता है आपका कार्बीन होता है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is not added to chewable tablets. Chewable tablets में क्या ऐड नहीं करते, glidant, disintegrant, lubricant, anti adhesives. Chewable tablets जो होती है उनमें डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स रिक्वायर्ड नहीं होते, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नेक्स्ट है aim of pharmacovigilance is. Pharmacovigilance का एम क्या है, to monitor drug toxicity, to monitor unauthorised drug manufacture, to monitor rational use of drug या to check and control drug cost. Answer करिए, option A to monitor drug toxicity. Next है non opioid analgesic and is prodrug also. इनमें से कौन सी ड्रग है जो नॉन ओपियोइड एनाल्जेसिक और एक प्रोड्रग भी है? नाबिमिटोन, डायजेपाम बोथ है, नन। ये नाबिमिटोन होती है, ऑप्शन ए नाबि नाबिमिटोन क्या है, प्रोड्रग है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Auristill is the Latin term for ear drop, eye drop, nasal drop, spray solution. Auristill is option A ear drop को बोलते हैं। नेक्स्ट है which one of the following drug combination is contraindicated. कौन सा ड्रग कॉम्बिनेशन जो क्या है कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है? देखिए glyceryl trinitrate and sildenafil, amoxicillin and clavulanic acid, losartan and hydrochlorothiazide या पायरीमिथामिन एंड सल्फाडोक्सिन। दो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड जो है वो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट के साथ सिल्डेनाफिल को देना कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है match the following chemical compound in the column one with their respective chemical class and chemical test under column second. देखिए एक कॉलम दिया हुआ है, दो कॉलम दिए हुए आपको, एक तरफ ड्रग दी हुई है, एक तरफ उनके केमिकल टेस्ट। सिंपल फार्माकोग्नोसी के जो टेस्ट है ना उसके ऊपर क्वेश्चन है। ओके, देखिए ये जो टेस्ट होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, किसी के भी ले लीजिए आप, कार्बोहाइड्रेट्स के ले लीजिए, ये फार्माकोग्नोसी के जो भी आपके एल्कलॉइड्स के, ग्लाइकोसाइड्स के सबके टेस्ट हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर बिल्कुल सीधा क्वेश्चन आता है, इस टाइप से मैच करके भी दे सकते हैं। मैंने सारे सारे टेस्ट एक ही वीडियो में इंक्लूड करे हुए हैं, आप वो वीडियो जरूर चेक करके जाइएगा। और देखिए इसमें देखिए अब अभी हम मैच करते हैं। ओके, ऑप्शंस देख लीजिए आप लोग, हम मैच करते हैं। देखिए क्विनीन दिया हुआ है, क्विनीन जो है किसमें पढ़ते हैं आप लोग, क्विनीन आपके सिनकोना, सिनकोना से ऑब्टेन होता है ना, तो इसके लिए आप टेस्ट कौन सा पढ़ते हैं। देखिए इनमें से जो आपको बिल्कुल ईजी आता है ना पहले वो देखिए। मेरे हिसाब से जो बोन का टेस्ट है सभी को पता है कि एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड्स के लिए होता है ना। ऑप्शन डी का सेनोसाइड्स में ये ऑप्शन डी का आप वन मैच कर लेंगे। डी का वन आपको तीन ऑप्शंस में मिला हुआ है, देखिए ए बी और डी में मिला हुआ है, तो अभी तो आपने एक ही ऑप्शन काटा है, ठीक है। अभी और भी अच्छे से आपको ट्रोपेन अल्कलॉइड्स के लिए विटामिन विटाली मोरिन रिएक्शन मैं आपको हर बार ही बताती हूँ। एट्रोपिन जो है ट्रोपेन अल्कलॉइड्स में आता है, इसके लिए आपकी विटाली मोरिन रिएक्शन है। सी का थर्ड हो जाएगा। अभी सी का थर्ड आपको एक ही ऑप्शन में मिला हुआ है, ऑप्शन ए में मिला हुआ है, ठीक है, हो गया ना आपका। अभी ऑटोमेटिक आंसर निकल के आ गया। क्विनीन जो है इसके लिए ध्यान रखना है आपको, सिंकोना के लिए थैलोक्विन टेस्ट याद रखना है हमने, ए का हो जाएगा सेकंड। और डिजिटॉक्सिन जो है आपके लिए कार्डियोग्लाइकोसाइड्स में आता है, इसके लिए आप डिजिटॉक्सिन के लिए किलर के लिए आनी पड़ते हैं, बी का फोर्थ आ जाएगा। ओके, तो ये टेस्ट के ऊपर क्वेश्चन है, टेस्ट के ऊपर क्वेश्चन आना ही आना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं ये, ठीक है। तो ये मैच कर लीजिएगा आप, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, तो आपका हो गया ये ऑप्शन ए। और एक, एक है ना वान अर्क रिएजेंट जो होता है, ठीक है, ये एर्गट के लिए होता है, ये भी याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछते हैं। पैराडाइमिथाइल अमीनोबेंजल्डिहाइड होता है वान अर्क रिएजेंट। ओके, नेक्स्ट है long term use of thiazide diuretics in hypertension can produce all of the following except, ठीक है, थायजाइड डायूरेटिक्स जो होते हैं अगर लॉन्ग टर्म इनका यूज करेंगे हाइपरटेंशन में तो इनसे क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट सारे के सारे होते हैं एक को छोड़ के। देखिए हाइपरकैलीमिया, हाइपर यूरिसीमिया, हाइपरलिपिडीमिया या हाइपरग्लाइसेमिया। देखिए थायजाइड्स जो है हाइपरकैलीमिया नहीं करते, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, हाइपोकैलीमिया कोज कराते हैं, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है unit of surface tension is dyne per centimetre, newton and metre, dyne per centimetre square है, dyne and centimetre. Surface tension का यूनिट होता है option A dyne per centimetre. Next है dip tube in aerosol container is made up of polyethylene या polypropylene, propylene glycol, PEG, polyethylene glycol या ऑल। डिप ट्यूब किसकी बनी होती है? ऑप्शन ए हो जाएगा polyethylene, polypropylene. Okay, next question है आपका dash contain the highest amount of solid content, ointment, gel, gel is a paste. देखिए पेस्ट के अंदर होता है, ऑप्शन डी हो जाएगा, जो हाईएस्ट अमाउंट है सॉलिड कंटेंट का वो आपके पेस्ट में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है an epoxy ring can be prepared by, epoxy ring को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं? देखिए DCC oxidation of alcohol, Prevost reaction, Darzens glycidic ester synthesis, one oxidation. Answer is option C, Darzens glycidic ester synthesis. Okay, question next है आपका isoniazid phenytoin interaction results in phenytoin toxicity is result of. देखिए interaction associated with distribution, interaction associated with absorption, interaction associated with metabolism या एक्सक्रीशन। आंसर होगा इसका option C, interaction associated with metabolism. Question next है आपका which of the following disease is caused by Treponema pallidum. Treponema pallidum जो है कौन सी डिजीज कोज करता है? टिटेनस, सिफिलिस, लेप्टोस्पायरोसिस या पिंटा। मैंने बता रखा है कौन सी होती है, ऑप्शन बी सिफिलिस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है ट्रिपोनेमा पैलिडियम। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है specialized cells known as astrocytes are present in which of the following biological barrier in the body? Cell membrane barrier, blood cerebrospinal fluid barrier, capillary endothelial barrier, blood brain barrier.
एस्ट्रोसाइट्स प्रेजेंट होती है, option D blood brain barrier. Next है inorganic compound used as an emetic is ferric chloride, copper sulphate, sodium iodide या आयोडीन। ऑप्शन बी हो जाए कॉपर सल्फेट होता है। क्वेश्चन नेक्स्ट है what does the term bioavailability mean. Bioavailability का मतलब क्या होता है? ऑप्शंस देख लीजिए, plasma protein binding degree of substance, permeability through the blood brain barrier, fraction of uncharged drug reaching the systemic circulation following any route of administration, या amount of substance in urine relative to the initial dose. Answer हो जाएगा बायोअवेलेबिलिटी जो है इसका मतलब होता है option C fraction of the uncharged drug reaching the systemic circulation following any route of administration. Okay, question आपका नेक्स्ट है adrenaline and noradrenaline are secreted by pituitary gland, pineal gland, adrenal cortex या एड्रिनल मेडुला। ठीक है, एड्रेनलिन और नोर एड्रेनलिन सिक्रेट होते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा एड्रिनल मेडुला से। ठीक है, और जो कोर्टेक्स है इसके भी देख लेना, पिट्यूटरी के भी जो भी सिक्रेट होते हैं ना, इनसे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है which antibody was found at the highest concentration in serum, IgG, IgM, IgE, IgD. Serum में जो हाईएस्ट कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होती है कौन सी एंटीबॉडी होती है वो वो आपकी ऑप्शन ए हो जाएगा आईजीजी प्रेजेंट होती है। ओके, नेक्स्ट है mycobacterium can be stained by which of the following. Mycobacterium को स्टेन कर सकते हैं किससे? देखिए Gram stain, Ziehl Neelsen stain, Albert stain, Neisser stain. तो माइकोबैक्टीरियम के लिए कौन से स्टेन यूज करेंगे? Option B Ziehl Neelsen stain use करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका चाइल्ड डोज कैलकुलेशन पे क्वेश्चन बनता ही बनता है। Weight in pound divide by 150 multiply adult dose is equal to child dose, ये फॉर्मूला दिया आपको। देखिए the above formula is known as dash in posology. तो ये कौन सा फॉर्मूला है? Clark formula, Dilling's formula, Young's formula, Fried's formula. ये आपका ऑप्शन ए है, क्लार्क्स फॉर्मूला की बात हो रही है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है surface tension is categorised as dash factor, intensive capacity, extensive tolerance. Option A हो जाएगा, ये जो है इंटेंसिव में आता है सरफेस टेंशन। ओके, क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है 55 year old man is under DOTS treatment for pulmonary tuberculosis for the last 4 months. Now he has developed symptoms of peripheral neuritis. Which one of the following is the right addition to his therapy to manage peripheral neuritis? एक पर्सन है, ठीक है, तो उनको क्या है टीबी के लिए डोट्स की ट्रीटमेंट चल रही है, ठीक है। अब पेरिफेरल न्यूराइटिस होती है, आपको पता ही है कौन सी ड्रग है जो पेरिफेरल न्यूराइटिस कोज कर रही होगी और इसके लिए क्या देना है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। Cyanocobalamin, alpha lipoic acid, pyridoxine और प्रेडनिसोलोन। आंसर करिए इसका। ये आपकी जो है ऑप्शन सी पायरिडोक्सिन देंगे, इसको विटामिन बी सिक्स बोलते हैं। ओके, पायरिडोक्सिन आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, और आइसोनियाजिड जो होती है वो कराती है peripheral neuropathy. Okay, next question है which one of the following receptor is not a ligand gated ion channels. Ligand gated ion channels में कौन सा नहीं आता ये बताना है। Nicotinic receptor, five S T three receptor, GABA A receptor या S two receptor. Ligand gated ion channels में आपका एस टू रिसेप्टर्स नहीं आता, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। बाकी GABA A receptors, five S T three और निकोटिनिक रिसेप्टर्स आपके लिगेंड गेटेड आयन चैनल्स में आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which detector is used in gas chromatography for halogen containing compound specifically? Katharometer, electron capture detector, flame ionization detector या थर्मल कंडक्टिविटी डिटेक्टर। ओके, तो इसके लिए यूज करेंगे आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, E C D, electron capture detector use करते हैं। नेक्स्ट है container use for aerosol should withstand a pressure of, option देखिए 130 to 150 P S I G at 130 degree Fahrenheit, 140 to 180 P S I G at 130 degree Fahrenheit, 140 to 170 P S I G at 120 degree Fahrenheit या 120 टू 140। देखिए आंसर हो जाएगा आपका इसका क्या होगा, ऑप्शन बी होगा, 140 टू 180 आपने याद रखना है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, find the process by which conversion of sulfasalazine to sulfapyridine and 5 aminosalicylic acid take place in the colon. Okay, hydrolysis, deamination, acetylation या एजोरिडक्शन। ठीक है, सल्फासालाजीन जो है ये कन्वर्ट होता है किसमें, sulfapyridine and 5 aminosalicylic acid. ये को, कौन सी प्रोसेस है ये जिसमें कन्वर्ट हो रहा है, ये ऑप्शन डी होता है, एजोरिडक्शन होता है। ओके, क्वेश्चन नेक्स्ट है, haemophilia A is caused due to reduction of the quantity और activity of which of the following clotting factor. Okay, vitamin K clotting factor 4, clotting factor 8 या 9। कौन सा क्लोटिंग फैक्टर है जिसकी वजह से आपका, जिसकी कमी की वजह से हीमोफीलिया ए हो रहा है, ये बताना है। ये होता है option C, clotting factor 8 जो होता है उसकी वजह से होता है हीमोफीलिया ए। नेक्स्ट है which is not the colligative property. Colligative property कौन सी नहीं है बताइए, ऑप्शंस इस टाइप से हैं। देखिए कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, देखिए ऑप्शन देखिए, depression of freezing point, elevation of boiling point, elevation of vapour pressure है, ऑस्मोटिक प्रेशर। इस टाइप से आपके आंसर देने हैं आपने, choose the correct one of the following, ये आपके ऑप्शंस हैं। ठीक है, A B and D, A and B, A and D या सी ओनली। अभी क्वेश्चन देखिए अच्छे से, नोट the colligative property आपसे पूछा है। देखिए डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट आप पढ़ते हैं, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट भी होता है, एलिवेशन ऑफ वेपर प्रेशर होता है क्या, ऑस्मोटिक प्रेशर भी होता है। देखिए वेपर प्रेशर लोवरिंग पढ़ते हैं, लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर पढ़ते हैं आप लोग, तो सी जो है ये कोलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं है, बाकी की तीनों कोलिगेटिव प्रॉपर्टी। आपसे क्या पूछा है, which is not the colligative property, तो सी नहीं है, बाकी तीनों है। अभी ऑप्शन देखिए, ऑप्शंस में देखिए आपका डी आएगा, सी ओनली, मतलब सी जो है वो नहीं है, बाकी तीनों आपकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं। ओके, नेक्स्ट है power of drug inspector appointed under the drug and cosmetic act 1940 are mentioned under which of the following section of act 20, 21, 22 23। Powers जो है ड्रग इंस्पेक्टर के, इसके लिए आपका ऑप्शन सी आ जाएगा 22। ओके, नेक्स्ट है system volume is increased when sheared is called dilatant flow, Newtonian flow, plastic flow, pseudoplastic flow. देखिए सिस्टम वॉल्यूम इंक्रीज होगा जब शेयर करेंगे, तो ये कौन से फ्लो में होता है, ऑप्शन है डायलेटेंट फ्लो। ओके, क्वेश्चन नेक्स्ट है, silver nitrate reagent is used for limit test in Indian pharmacopoeia four. Silver nitrate जो है किसके लिमिट टेस्ट में यूज करते हैं? लेड, आयरन, क्लोराइड या मरकरी? ऑप्शन सी हो जाएगा क्लोराइड के लिमिट टेस्ट में यूज करते हैं। नेक्स्ट है which of the following is wrongly matched combination of anti arrhythmic drug and their class. Anti arrhythmic drug उनके क्लास मतलब सिंपल एंटी अरिथमिक ड्रग के क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन है। लिडोकेन क्लास वन बी में आती है क्या? सोचिए सोचिए। डायसोपारामाइड क्लास टू की है, डिल्टियाज़ेम क्लास फोर में दिया है, एमियोडेरोन क्लास थ्री में दिया। अभी आप बताइए इसका आंसर क्या होगा, कौन सा रॉन्गली मैच्ड है, जो गलत है वो बताना है। देखिए लिडोकेन क्लास वन बी में आती है, बिल्कुल सही है। क्लास वन में आप पढ़ते हैं क्यूपीडी, क्विनिडिन, प्रोकेनामाइड, डायसोपायरामाइड पढ़ते हैं। क्लास वन बी में जो है लिडोकेन बिल्कुल सही है। डायसोपायरामाइड सेकंड में आती है, नहीं ये तो क्लास वन ए में आती है ना, तो रॉन्गली आपका ऑप्शन बी ही हो गया। बाकी डिल्टियाज़ेम जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स होते हैं क्लास फोर में आते हैं, एमियोडेरोन क्लास थ्री की बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी आपका राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट है total number of amino acid in human insulin. ठीक है, total number of amino acid in A and B chain. ठीक है, इंसुलिन की जो ए चेन और बी चेन उसमें टोटल नंबर ऑफ कितने अमीनो एसिड्स होते हैं? Fifty one, eighty four, thirty two या एट, बताइए कितने होते हैं इंसुलिन की चेन्स में अमीनो एसिड टोटल कितने होते हैं? ऑप्शन ए हो जाएगा फिफ्टी वन होते हैं। ओके, क्वेश्चन नेक्स्ट है formaldehyde undergo Cannizzaro reaction to give. Options देखिए primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol, quaternary alcohol. ठीक है, फॉर्मल्डिहाइड जो है कैन जो ग्रिग्नार रिएक्शन जो होती है उसमें फॉर्मल्डिहाइड से क्या बनेगा? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका प्राइमरी अल्कोहल। ओके, क्वेश्चन है लास्ट जो अभी क्वेश्चन है इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। ये है which of the following drug belong to class of antibiotic ansamycin की क्लास से कौन सी बिलोंग करते हैं? रिफाम्पिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन, स्ट्रेप्टोजोटोसिन। ये क्वेश्चन है बहुत बार रिपीट होता है, Gpat एग्जाम देख लीजिए, बहुत सारे एग्जाम में बहुत बार रिपीट होता है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखिए हमने जो है 125 क्वेश्चंस जो है वो है इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड जो है 125 क्वेश्चंस है वो देख लिए। अभी आप देखना आपके इस मॉक टेस्ट में कितने नंबर आते हैं, ठीक है, किस टाइप का आपका रहता है, क्वेश्चंस कैसे लगे, सारा मतलब रिव्यू मुझे एक बार आप कमेंट करके ज़रूर बताना किस टाइप के क्वेश्चंस हैं ये और आपका मतलब कैसी आपका रहा ये मॉक टेस्ट, ठीक है, इसके बारे में अपना रिव्यू जरूर देना कमेंट बॉक्स में। ओके, और जो है इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Okay, thank you.